नमस्कार, मैं हूँ दिव्या और आप सभी का स्वागत है MP news के खास कार्यक्रम न्यूज़ रूम में। मोदी सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का शुक्रवार को पहला बजट पेश कर दिया। उसी की बात से लगातार बयानबाजी जारी है। आइए सीधे जुड़ते हैं एडिटोरियल टीम से और जानते हैं क्या अपडेट है बजट के बाद की। हमारे साथ मौजूद हैं सहयोगी संदीप जी। संदीप जी, पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने हाल ही में बयान दिया है कि ये बजट महज जुमला है, क्या है अपडेट?
आ, बिल्कुल दिव्या, मैं बताना चाहूँगा कि मोदी सरकार ने अपने कार्यकाल का जो है पहला बजट, दूसरे कार्यकाल का पहला बजट पेश किया है और इस बजट में तमाम जो है गांव, गरीब और किसान महिलाओं को ध्यान में रखकर तमाम जो है सौगातों का ऐलान भी किया है। तो कहीं ना कहीं जो कुछ मुद्दों को लेकर, इसको लेकर मध्य प्रदेश में की सियासत गर्म हो गई। पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने बजट को जुमला बताया, खोखला बताया और ये कहा है कि जो मोदी सरकार ने पहले वादे किए थे और जो बीजेपी ने लोकसभा चुनाव के दौरान अपने घोषणा पत्र में अपने जो वादे किए थे किसान की आय दुगनी करने को लेकर तमाम वादों का जिक्र किया था, उसका जो है पूरा प्रतिफल इस बजट में देखते नहीं मिल रहा है। कहीं ना कहीं ये बजट खोखला साबित हुआ और जिस तरीके से पहले कार्यकाल में अपने बजट से दूर मोदी सरकार रही, उसी तरीके से दूसरे अपने बजट में भी मोदी सरकार दूर नज़र आ रही है और कहीं ना कहीं यहाँ पर किसानों को अनदेखा किया गया है, गरीबों को अनदेखा किया गया है, जनता को ठगने वाला बजट पेश किया गया है। वहीं सबसे बड़ी बात यह है दिव्या कि खबर ये नहीं है कि दिग्विजय सिंह ने बजट पर ये कहा, खबर ये है कि दिग्विजय सिंह जब indore में आए अपने दौरे को लेकर, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह तो अक्सर अपने बयानों को लेकर वो जाने जाते हैं। जब भी कोई बयान देते हैं तो वो सुर्खियों में आ जाते हैं। यहाँ indore में आए हैं और उन्होंने जिस तरीके से indore में पिछले दस दिनों से विधायक आकाश विजयवर्गीय का बेडकांड गूंज रहा था, कहीं ना कहीं अब ठंडा ठंडा बस्ते में जाता हुआ नजर आ रहा। तो दिग्विजय सिंह indore आए और उन्होंने बेडकांड पर बयान देकर इस पूरी मामले को फिर से गरमा दिया है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी ने आकाश विजयवर्गीय को जो नोटिस जारी किया है वो उस पर कार्रवाई नहीं होगी। जिस तरीके से सांसद जो साध्वी प्रज्ञा है, लोकसभा चुनाव प्रचार के दौरान गोडसे को देशभक्त बताने को लेकर या फिर जो मुंबई हमले में शहीद हुए हेमंत करकरे, उनको लेकर जो बयान दिया था उसको लेकर बीजेपी ने नोटिस जारी किया था, लेकिन कोई कोई कार्रवाई नहीं होगी। तो साफ तौर पर यहाँ पर कहा है कि ठीक उसी की तरह आकाश विजयवर्गीय पर कोई भी कार्रवाई नहीं होने वाली है। और उन्होंने यहाँ पर kailash vijayvargiya के संस्कारों पर भी एक बड़ा सवाल खड़ा किया है। उन्होंने कहा है कि kailash vijayvargiya ने जो संस्कार अपने बेटे आकाश विजयवर्गीय को दिए हैं, उन्हीं संस्कारों को आकाश आगे बढ़ा रहे हैं। तो साफ तौर पर दिग्विजय सिंह का जब भी indore आते हैं, kailash vijayvargiya, बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव kailash vijayvargiya पर हमेशा निशाना साधते हैं। और ये बड़ा मौका था दिग्विजय सिंह के पास में बेट कांड को लेकर दिग्विजय kailash vijayvargiya पर जुबानी हमला बोलने का। लिहाजा उन्होंने बड़े ही बेबाक अंदाज में अपने कड़क बोल दिखाए हैं और सूबे की सियासत को एक बार फिर प्रदेश की सियासत को गर्म कर दिया है।
बहुत शुक्रिया संदीप जी। तो देखा जाए एक बार फिर दिग्विजय सिंह ने अपने बेबाक तरीके से सूबे की सियासत को गरमा दिया, जहां एक तरफ बजट को जुमला बताया तो वहीं आकाश विजयवर्गीय के बैट मामले को लेकर कहा कि ये मामला यहीं खत्म हो जाएगा, कोई कार्रवाई नहीं होगी। वहीं हम आगे बढ़े, मोदी सरकार अच्छे दिनों की बात कर रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं madhya pradesh की जनता को झटका लगा है। क्यों झटका लगा है ये सीधे जानने के लिए जुड़ते हैं, हमारे साथ मौजूद है सहयोगी राहुल जी। राहुल जी, जहां एक तरफ बजट को लेकर काफ़ी उम्मीदी, उम्मीदें थी जनता को, वहीं एक दोहरा झटका लगा है क्योंकि पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ गए हैं। तो इस पर क्या है अपडेट, क्या रिएक्शन है, किस तरीके से जनता को जो है इसका फ़ायदा होगा या नुकसान होगा?
देखिए दिव्या, बजट से लोगों को बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी, क्योंकि माना जा रहा था जैसे मोदी सरकार ने दूसरे कार्यकाल का अपना पहला बजट पेश किया तो पहली बात तो उन्होंने अंग्रेजों की परंपरा तोड़ी, तो लोगों को उम्मीद थी कि एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वो गरीबों का, का ध्यान रखते हुए बजट पेश करेगी। बड़ी उम्मीदें उम्मीदें थी सरकार से कि डीजल, डीजल पेट्रोल के दाम जो कि आम जनमानस से जुड़े हुए हैं वो कम होंगे, लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिला। मोदी सरकार ने जरूर अच्छे दिन के वादे किए थे, लेकिन यहाँ पर मैं खास करके बात अगर डीजल पेट्रोल की करूँ तो निश्चित तौर पर आम आदमी की जेब पर बोझ डालने वाला बजट बना है। माना जा रहा है कि इस बजट से कई डेवलपमेंट्स होंगे, लेकिन मेरा प्रश्न ये भी है कि ये डेवलपमेंट किसके लिए? जब आम आदमी जब पेट्रोल डीजल नहीं भरा पाएगा, आम आदमी को पेट्रोल डीजल के लिए अतिरिक्त पैसा देना होगा, तो फिर सरकार तमाम जो टैक्स लगा रही है वो कहाँ इस्तेमाल करेगी, ये भी एक प्रश्न चिन्ह है। दूसरी बात यह है कि अगर पेट्रोल डीजल बढ़ता है तो पेट्रोल डीजल के साथ में जो तमाम जो खाद्य सामग्रियाँ हैं, सब्जी हैं, वो तमाम के भाव बढ़ेंगे। बात करता हूं मैं डीजल पेट्रोल के भाव की, तो madhya pradesh में madhya pradesh की जनता को दोहरी मार पड़ी है। पहले मैं केंद्र सरकार की तरफ से जो मार पड़ी है उसकी बात करना चाहूँगा, तो केंद्र सरकार ने करीब दो रुपये अतिरिक्त सेस और अतिरिक्त विशेष एक्साइज ड्यूटी लगाई, जिसके कारण करीब दो से ढाई रुपये का इजाफा हुआ। पेट्रोल डीजल के दाम बढ़े थे, आम आदमी ये सोच रहा था कि चलो कल मुझे जो है दो ढाई रुपए बढ़े हुए दामों में डीजल पेट्रोल डलवाना है, लेकिन रात तक होते होते जो कमलनाथ सरकार दिन भर विरोध करती रही डीजल पेट्रोल के दामों की, रात होते होते उन्होंने भी दो रुपये इस इस आग में घी का काम कर दिया और दो रुपये और बढ़ा दिया। यानी मध्य प्रदेश का जो आम आदमी कल तक जो पेट्रोल साढ़े चार रुपये कम में डलवा रहा था, यानी सत्तर बहत्तर रुपये के आसपास की जो डीजल की कीमतें थी उसमें डलवा रहा था, पेट्रोल की बात करें तो करीब चौहत्तर रुपये का भाव था उसमें डलवा रहा था। लेकिन स्थिति ये है कि साढ़े चार रुपये, साढ़े चार रुपये एक ऐसा अमाउंट है कि सोचने पर भी लगता है क्या एक ही दिन में साढ़े चार रुपये डीजल पेट्रोल के बना देना कहाँ तक सही है। अब इसके पीछे तर्क दिया जा रहा है, एक मोदी सरकार कह रही है कि हम डेवलपमेंट्स के लिए पैसा लगाएंगे, वहीं कमलनाथ सरकार कह रही है कि हमारे जो केंद्र की एक्साइज ड्यूटी थी उसमें करीब छब्बीस सौ सतहत्तर करोड़ की जो है कमी कर दी है। कटौती करने की वजह से कहीं ना कहीं हमारा जो बजट है वो गड़बड़ा गया है, लिहाजा हमने दो रुपये की बढ़ोतरी की है। और माना जा रहा है कि इससे सालाना जो कमलनाथ सरकार की आय है चौदह सौ से लेकर पंद्रह सौ करोड़ बढ़ेगी। लेकिन फिर एक सवाल उठता है कि जो तमाम जो टैक्सेस लगाए जा रहे हैं, तमाम जो योजनाएं की जाती है, तमाम जो बजट बनाए जाते हैं, आखिर ये फिर किस लिए? जनता पर अगर सीधी मार पड़नी है तो फिर ये तमाम रोड टैक्स से लेकर तमाम तरह के सौ तरह की जो टैक्स लगाए जा रहे हैं जन जनता पर, वो किस चीज़ के लिए? कुल मिलाकर मैं ये कहना चाहूँगा, मोदी सरकार ने अच्छे दिनों का वादा किया था और कहा था कि हर गरीब के अच्छे दिन आएंगे, लेकिन बजट से तो अब तक ये नहीं लगता कि अच्छे दिन आएंगे, क्योंकि दोहरी मार है। और वहीं भारतीय जनता पार्टी को जिस तरह पूर्ण बहुमत की सरकार मिली है, मुझे नहीं लगता कि वो जनता की उम्मीदों पर, खास करके डीजल पेट्रोल के दामों पर वो खरी उतरी है। आम आदमी ठगाव महसूस कर रहा है। वहीं अगर सीएम कमलनाथ की बात करें तो दिन भर उन्होंने अलग राग अलापा, दिन भर उन्होंने विरोध किया, लेकिन रात तक होते होते वही भी मोदी सरकार की तरह जनता के मुद्दों से विहीन हो गए और अपना फायदा देखते हुए उन्होंने दो रुपए का अतिरिक्त टैक्स लगा दिया। यानी मैं यूं कहूं कि प्रदेश की सरकार, प्रदेश की जनता को दोहरी मार पड़ी है। अब कांग्रेस ही विरोध भी नहीं कर पा रहा है, न भारतीय जनता पार्टी का, क्योंकि केंद्र में बीजेपी की सरकार है, वहीं जो जो कांग्रेस, जहां राज्य की बात करें तो वहां केंद्र में बीजेपी की सरकार है, वही राज्य में कांग्रेस की सरकार है। अब जनता विरोध करे तो करे क्यों, क्योंकि जनता, आम आदमी जो है वो अपनी नौकरी धंधे पेशे के लिए निकल गया है। जिनके जिनके ऊपर जिम्मेदारी है विरोध करने की, वो दोनों ही पार्टियों ने कहीं ना कहीं रेट बढ़ाकर आम आदमी की मुश्किलें बढ़ा दी है। अब आम आदमी तो आंदोलन करता नहीं, वो अपने काम पे चला गया, वो किसान अपनी खेती में व्यस्त हो गया, आम आदमी टिफिन लेकर सुबह से चला गया, वो शाम को आएगा। तो मुझे नहीं लगता है कि जनता को बहुत ज़्यादा राहत मिली है। इस बजट ने दोहरी मार दी है और सरकार को, या तो राज्य सरकार या केंद्र सरकार, दोनों को सोचना होगा कि क्या ये जो आपने एकदम से इतना बड़ा बोझ बढ़ाया है उसे एक एक करके बढ़ा देते या तमाम दूसरे भी तरीके थे इसको बढ़ाने के। लेकिन मुझे लगता है कि सरकारों को ज़्यादा चिंता आम आदमी की नहीं रह गई, उन्हें अपने बजट की चिंता है, अपने जेब की चिंता, अपने पॉकेट की चिंता है, आखिर कैसे वो बाकी तमाम डेवलपमेंट कर पाए और अपनी जेब भर पाए। लेकिन आम आदमी यहाँ पर ठगा महसूस कर रहा है। दिव्या।
शुक्रिया राहुल जी। तो देखा जाए जहां लगातार केंद्र सरकार ने अपना बजट पेश किया, फिर दिन भर कमलनाथ, मुख्यमंत्री कमलनाथ विरोध कर रहे थे, लेकिन उन्होंने भी कहीं ना कहीं पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ाकर जो है कहीं ना कहीं बोझ बढ़ा दिए आम जनता पर। देखा जाए इस कहीं ना कहीं जहां सरकार अपनी जेब भरने में लगी, इसी बीच जनता खुद को ठगा महसूस कर रही है। तो अब देखना है कि किस तरह से सरकार जो है अपना डेवलपमेंट करती है सही तरीके से और जनता के हित में आगे फैसला लेगी। ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए MP news Indore. Over to studio.